श्री राम मित्रों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel में और हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। आज मैं आपसे एक गंभीर विषय पर बात करने जा रही हूँ। ज्योतिष हमारी प्राचीन धरोहर का महत्वपूर्ण हिस्सा है, जिसके द्वारा प्रत्येक जीवधारी, जो कि मनुष्य रूप में है, मार्गदर्शन प्राप्त कर रहा है। वनस्पति और पशु भी इससे प्रभावित हुए बिना नहीं रहते, लेकिन क्योंकि वे मूक रहते हैं, मौन रहते हैं और ग्रहों की गति को समझ नहीं पाते, लेकिन भोगते अवश्य ही हैं। लेकिन मनुष्य को ये शक्ति दी है परमात्मा परमात्मा ने कि जब भी किसी ग्रह का शुभ या अशुभ प्रभाव उस पर पड़ता है तो वो उसको महसूस कर सकता है और उसके हिसाब से अपने कार्य को गति दे सकता है। इसके लिए ज्योतिष अध्ययन व्यापक मात्रा में हो रहा है, पहले से होता आया है और बहुत अभी भी हो रहा है, रिसर्च हो रहा है काफी। ज्योतिषी के पास किस तरह से जाना चाहिए, आज इस पर बात करती हूँ। ज्योतिषी के पास जाने से पूर्व हमें कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, लेकिन उन बातों को प्राय इग्नोर किया जाता है। बल्कि ज्योतिषी के पास किस तरह से जाना चाहिए, इस ये कोई विचार के लायक कोई सब्जेक्ट ही नहीं समझता है, ना कोई सोचता है इस बारे में। हर बिजनेस में हम अक्सर ये क्वेश्चन पूछते हैं, आपकी फीस कितनी है, कितना पेमेंट करना है। यहाँ तक कि अगर आपके यहाँ पे कोई बिजली वाला आया है तो भी वो फीस लेगा, चाहे सौ, डेढ़ सौ, दो सौ रुपये लेवे। हर व्यक्ति अपने परिश्रम के हिसाब से फीस लेता है। लेकिन प्राय जो मैंने काफी समय से इस बात को महसूस किया है और वो मैं आपसे, वो पीड़ा है एक तरह की, पीड़ा क्या मतलब एक लोगों की विकृति पर आश्चर्य होता है कि आप एक छोटे से छोटे कार्य करने वाले व्यक्ति से उसकी फीस पूछते हैं और जो व्यक्ति आपके जीवन की पूरी दिशा को निर्धारित कर सकता है, आपके जीवन में आए हुए अशुभ फलों को कम कर सकता है, आपके जीवन से दुर्भाग्य को भगाकर आपको सौभाग्य दे सकता है, प्रयास भर कर सकता है, करने वाला ऊपर वाला है। क्योंकि यहाँ पर कोई कुतर्की लोग हैं, इस बात को पकड़ के भी कमेंट्स कर देंगे, ये भी मैं जानती हूँ, पर कोई दिक्कत नहीं है। अब इसकी आदत हो गई है यूट्यूब में आने के बाद कि कुतर्की लोग कैसे होते हैं, सो नो मैटर। मैं अपनी मूल बात पर आती हूँ। तो ज्योतिषियों से कोई उनकी फीस नहीं पूछता है। अक्सर मिलने जुलने वाले होते हैं, फ्रेंड सर्किल वाले होते हैं, सोशल गेट टुगेदर होता है जहाँ कोई अपना विजिटिंग कार्ड देता है। विजिटिंग कार्ड पर फीस मेंशन नहीं होती तो लोग पूछते हैं, आप फीस लेते हैं, आपकी फीस कितनी है। कई सज्जन महान पर्सनालिटी तो फीस तक पूछते नहीं है और पूरा टाइम वाइम सब सेट कर लेते हैं कि इतनी। और सबसे आश्चर्य की बात है, वो आपसे नहीं पूछते, मतलब वो ज्योतिषी से नहीं पूछते कि आपके पास कब समय है। वो अपने रामायण गाने लग जाते हैं, मैं कल तो मुझे ये काम है, परसों मुझे ये काम है, दो दिन मैं वहां बिजी हूँ, अच्छा अपन पांच दिन बाद मिलते हैं। मतलब पांच दिन तक ज्योतिषी बिल्कुल निठल्ला बैठा है, छठे दिन वो पूरा काम छोड़ के तत्पर बैठा है। और उस व्यक्ति की तरह सौ, पचास, दो सौ, हजार, पांच सौ, पता नहीं कितने लोग होते हैं और हर व्यक्ति ये चाहता है कि ज्योति उस ज्योतिषी उसके लिए फालतू बैठा रहे और जब भी वो फोन करे तुरंत उसको जवाब दे दे।
और अगर ज्योतिषी ऐसा ना कर, नहीं करता है तो फिर उसके लिए बड़ी मुसीबत खड़ी हो जाती है। उसको जो सामाजिक प्रतिष्ठा मिल जाती है उसके लिए उस पर आँच आने का खतरा बढ़ जाता है। यदि वो फ्री फोकट में कुंडली दिखता है तो बड़े अच्छे पंडित जी हैं, बड़ी अच्छी माता जी हैं, बहुत अच्छा बताती हैं और कुछ भी नहीं लेती हैं और कुछ भी नहीं लेती हैं, बहुत अच्छी हैं। और जब उन माता जी ने या उन भाई ने, किसी सज्जन ने कोई फ़ीस बता दी अपनी, ओफो, कोई खास तो बताते नहीं है। फ़ीस लेते हैं दो हज़ार, तीन हज़ार। बड़े मतलब जब ज्योतिषी ने फ़ीस की बात की तो खास नहीं बताते हैं। और अगर ज्योतिषी फ़ीस ना ले तो वाह, आपने बहुत बढ़िया बताया, मेरे को बहुत फ़ायदा हुआ इससे। इसमें बुरा मानने की बात नहीं है भाइयों और बहनों, ये यथार्थ बता रही हूँ मैं आपको। हो सकता है आप आप ऐसे ना हो, लेकिन ऐसे बहुत से हैं, इस चीज़ से आप इनकार नहीं कर सकते। और स्वयं ज्योतिषी होने के नाते मैंने भी कई बार इस स्थिति को महसूस किया है। हमारे गुरुजन थे, उन्होंने भी अपने एक्सपीरियंस शेयर किए। हमारे पूज्य गुरुदेव हैं, उनसे किसी सज्जन ने बोला, किसी बहुत अथा करोड़पति अरबपति आदमी ने कि जरा आप मेरे घर आ जाना, कुंडली दिखानी है। ये उन्होंने ही बताया था हमें। गुरुदेव ने जवाब दिया, जिस वक्त कोई जैम स्टोन खरीदना होगा या कोई मूल्यवान वस्तु खरीदनी होगी, तब आपकी सेवा में ज़रूर तत्पर होऊँगा, आपके यहाँ पर आऊँगा। लेकिन अगर आपको कुंडली दिखानी है तो ये कष्ट तो आपको ही करना पड़ेगा। मतलब ये चाहते हैं लोग कि प्यासा कुएँ के पास नहीं जाए, कुआँ ही प्यासे के पास आ जाए। इस मेंटेलिटी को लेकर लोग जीते हैं। और उसके बाद कुंडली दिखाने के बाद ये उपकार और करते हैं कि हमने आप पर बड़ा एहसान किया जो आपको कुंडली दिखाई। तो मैंने एक वीडियो पहले भी बनाई थी, ज्योतिषी बनाम लुटेरे। उसमें मैंने ज्योतिष के यथार्थ को भी बताया था कि ज्योतिष की आड़ में कुछ पाखंडी ज्योतिषी अपना पैसा बना रहे हैं, लोगों को मिसगाइड कर रहे हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि समूचा ज्योतिष वर्ग, ज्योतिषी वर्ग ही बेकार है, ऐसा नहीं है। इसका रेशियो काफ़ी कम है। बहुत से विद्वत ज्योतिषी हैं जो यूट्यूब पे अपनी सेवाएँ दे रहे हैं और अगर वो अपनी फ़ीस तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार लेते हैं तो उस पर मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ना मैंने उन पर कोई कटाक्ष किया है। क्योंकि उन्होंने अपने जीवन के कई वर्ष दिए हैं इस पर और वो डिजर्व करते हैं कि इतनी फ़ीस लेवें। आप डॉक्टर के पास अपनी बीमारियों के इलाज में लाखों रुपया खर्च कर देते हैं, लेकिन ज्योतिषी जो आपका एक उपाय से आपके जीवन को आगे बढ़ा, बढ़ाने की कोशिश कर सकता है, आपके स्वास्थ्य को बेहतर कर सकता है, उसके बारे में आप दस बातें सोचते हैं कि इस पर खर्च करें कि नहीं करें। दूसरा मैच मेकिंग कराने कई लोग आते हैं। उसकी फ़ीस मान लीजिए कोई हज़ार रुपए लेता है आपसे मैच मेकिंग की फ़ीस। एक मैच मेकिंग आपका पूरे जीवन को डिसाइड करता है कि आपके जीवन साथी आपको अच्छा मिल रहा है कि नहीं, बुरा मिल रहा है कि नहीं। ये हज़ार रुपए कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, बहुत कम अमाउंट है उसकी तुलना में। और जब आप बाद में कानूनी कार्रवाइयाँ चलती हैं, लड़ाई झगड़े चलते हैं, तलाक चलते हैं तो उस पर आप लाखों रुपया खर्च कर देते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सोच विचार कीजिए, ज्योतिषी का सम्मान करना सीखिए। ज्योतिषी जो इतने साल अपने अध्ययन पर लगाते हैं और उस अध्ययन मनन के द्वारा समाज को एक नई दिशा देते हैं, लोगों को नई दिशा देते हैं तो वो एक बहुत ही बेहतर कार्य कर रहे हैं समाज के लिए। उनको अप्रिशिएट करना चाहिए और आपको आगे बढ़कर अगर कोई ज्योतिषी आपका सम्मान करता है और आपको फ़ीस नहीं बताता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो फ्री फोकट में आपका काम करना चाहता है। वो चाहता है कि अपना जो परिश्रम वो कर रहा है, उसका मेहनताना उसे प्रॉपर मिले, लेकिन सम्मानपूर्ण तरीके से मिले। तो अगर, और इसका प्रॉब्लम क्या है? अगर आप ज्योतिषी को दक्षिणा नहीं देते हैं, आपके मन में कोई उसके बारे में ये राय है कि मैं फ्री फोकट में दिखा दूँ और मैं अपना उसका टाइम भी ले लूँ तो आप ये मान के चलिए आपकी कुंडली में कोई शुभ प्रभाव होने वाले नहीं है, बल्कि बुरे प्रभाव ही होंगे, क्योंकि आपकी मानसिकता ही खराब है। आप जिस व्यक्ति के आगे हाथ जोड़कर आपको जाना चाहिए था, रिस्पेक्ट दे के जाना चाहिए था, उस आदमी से टाइम लेने की बजाय आप अपने गीत गा रहे हैं, आप अपने बारे में बता रहे हैं कि मैं इस दिन फ्री हूँ, उस दिन फ्री हूँ, मैं आ जाऊँ क्या? आप कोई एहसान कर रहे हैं ज्योतिषी के ऊपर? ऐसे बहुत सारे कटु अनुभव जीवन में होते हैं जब ज्योतिषी को इस दौर से गुजरना पड़ता है और ज्योतिषी बहुत परेशान हो जाते हैं कि उनसे कहाँ गलती हो गई, उन्होंने कहाँ गलती कर दी, उन्होंने आपका इतना भला सोचा, इतना भला करना चाहा और आपको इतना भी सभ्यता नहीं है कि आप उनसे उनका परामर्श शुल्क पूछिए। तो फिर ऐसे ज्योतिषी क्या गलत करते हैं जो आपसे पांच हजार, दस हजार, बीस हजार लेके अपना आपका काम करते हैं? क्योंकि हो सकता है वो भी ऐसे कटु अनुभवों से गुजर चुके होंगे और अब उन्होंने ये सोच लिया है कि लोगों का फ्री में भला नहीं करना है क्योंकि लोग इस लायक नहीं है। ऐसे बहुत से लोग हैं जो फ्री में परामर्श ले लेते हैं, बाद में पूछते तक नहीं है ज्योतिषी को कि उसको कम से कम थैंक्स तो बोलें। तो ये चीज थोड़ा सा आप विचार करिए और आपको ज्योतिषी के पास किस तरह से जाना है मैं बताती हूँ। जैसे कि पहले परंपरागत तरीके से लोग जाते थे, ज्योतिषी के पास हमेशा सम्मानपूर्ण दृष्टिकोण लेके जाइए, उसको परखने की दृष्टि से मत जाइए, क्योंकि जो बैठा है, जिस कुर्सी पर बैठा है, बहुत ज्ञान लेके बैठा है और आपको कोई अधिकार नहीं है कि आप उसका परीक्षण करें। आपको परीक्षण तब करना है जब उसके बराबर लेवल तक आप उस अध्ययन को प्राप्त कर लें। एक साइंस का स्टूडेंट है, उसकी कॉपी वो चेक करता है जो साइंस में पीएचडी होता है। जिसको साइंस की बेसिक जानकारी नहीं है वो साइंस वाले की कॉपी चेक नहीं कर सकता। ये ये बात हर सब्जेक्ट पर लागू होती है। तो यदि आप किसी ज्योतिषी को परखते हैं तो उससे अधिक जानकारी पहले आप खुद प्राप्त कीजिए, फिर आपको अधिकार है कि आप उससे कोई क्वेश्चन कर सके। जिस विषय की आपको जीरो जानकारी है, आपको कोई अधिकार नहीं है कि आप ज्योतिष से कुतर्क करें। दूसरा, अगर आप किसी व्यक्ति की कुंडली, जैसे कोई शादीशुदा की कुंडली ले जाता है और पूछता है कि इसकी शादी कब होगी, तो ये भी इस तरह से भी आप करना बंद कर दीजिए। ये ज्योतिष विद्या का सरासर अपमान है। अगर आपको उस पर्टिकुलर एस्ट्रोलॉजर पे भरोसा नहीं है तो आप मत जाइए, आप किस जिसको जिस पर भरोसा है उस पर जाइए। दूसरा एक प्रॉब्लम और मेरे पास भी कमेंट्स में आया है कि मैंने फला ज्योतिषी से ये पूछा था, उसने मुझे ये उपाय बताए थे, अब मैं ये करूं कि नहीं करूं? क्या आप डॉक्टर से पूछते हैं दवा लेने के बाद कि आप ये दवा दूसरे डॉक्टर के पास है कि इसने मुझे ये दवा लिखी है तो मैं ये लूं या नहीं लूं? तो कृपया अपनी इस मानसिकता और इस गंदी सोच को बदलिए, ज्योतिषी का सम्मान करना सीखिए। और जिस पर अगर आप एक ज्योतिषी पर भरोसा नहीं कर रहे हैं तो आप जिंदगी भर दस पचास ज्योतिषियों के पास भटकते रहेंगे और आपकी प्रॉब्लम जिंदगी में सॉल्व होने वाली नहीं है। कई लोग कहते हैं ना हम उसके पास गए तो भी क्योंकि आपकी नीयत खराब थी, आप ज्योतिषी का पेमेंट पूरा नहीं करना चाहते, आप चाहते हो लूट लो उसको पूरा पूरा निचोड़ लो, ये जानकारी ले लो, वो जानकारी ले लो और एक मिनट में करोड़पति बन जाओ, एक मिनट में मकान खरीद लो, एक मिनट में गाड़ी खरीद लो, एक मिनट में आपकी शादी हो जाए।
तो ये सब पॉसिबल नहीं है, ये सब चीज़ श्रद्धा से होती है। आपको जब देवी देवताओं में श्रद्धा रखनी ज़रूरी है तो गुरुजनों के प्रति भी आस्था ज़रूरी है, ज्योतिषियों के प्रति अपार श्रद्धा रखनी ज़रूरी है। जब भी किसी ज्योतिषी के पास जाइए, सबसे पहले उसकी फ़ीस पूछिए, चाहे वो बताए या ना बताए, आपको उसकी उसकी फ़ीस पूछनी चाहिए। अगर उसको नहीं लेना है तो वो स्वयं मना कर देगा, या आपका अगर वो सम्मान करता है तो आपको कोई डिस्काउंट दे देगा वो। हाँ आर्थिक रूप से आप गरीब हैं, आपके पास पैसा नहीं है देने के लिए तो आप बोल सकते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं है, मैं गरीब हूँ तो ज्योतिषी आपकी फ्री सेवा करेगा और फ्री में आपको देखेगा। लेकिन पैसा आपके पास बहुत है, आप इधर उधर तो लुटा रहे हैं, लेकिन आपकी नीयत खराब है, आप नहीं चाहते ज्योतिषी को पेमेंट करना तो फिर आपका कोई काम बनने वाला भी नहीं है, फिर आप खुद ही गलत है, ये चीज़ आप मान लीजिए। दूसरा, ज्योतिषी के पास जब भी जाइए आप, एक मिठाई का डिब्बा लेके जाइए, चाहे वो चार लड्डू ही लेके जाइए, उसके अलावा एक पुष्प की माला लेके जाइए। पुष्प की माला नहीं तो कम से कम एक बुके लेके जा सकते हैं और दक्षिणा लेके जाइए। ऐसा करने से और पूरी श्रद्धा और उसमें अपार विश्वास रखने से आपको आपका रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा, आपके कार्य ज़रूर होंगे। लेकिन अगर आपकी नीयत खराब है, आप सोचते हो कि आपकी, आपका टाइम तो बहुत वैल्यूएबल है, ज्योतिषी फालतू बैठा है आपके लिए तो आप अपने आप को ही धोखा दे रहे हो, आपका ज़िंदगी में कभी कोई काम होने वाला भी नहीं है। क्योंकि मैंने ऐसे बहुत से लोग देखे हैं, बहुत से लोग ऐसे हैं, हमारे इर्द गिर्द भी ऐसे बहुत से लोग हैं जो ये नहीं पूछते कि आपके पास कितना टाइम है, आप कब टाइम दे सकते हो। मेरे पास आज टाइम नहीं है, मैं कल आ जाऊँ क्या? मतलब ज्योतिषी फालतू बैठा है, वो अपना काम, अपना भी काम करेगा, वो दुनिया का भी काम कर रहा है, लेकिन वो फालतू बैठा है, सबसे ज़्यादा मूल्यवान तो आप ही का समय है। तो ये इस तरह के जो नकारात्मक लोग हैं, ऐसे लोगों को अपने आप को सुधार लेना चाहिए। इसीलिए वो ज़िंदगी भर धक्के खाते रहते हैं और मुसीबत के मारे होते हैं, ना उनका भाग्य साथ देता है, क्योंकि उनकी सोच बड़ी गंदी होती है, वो किसी को सम्मान देना नहीं चाहते, दूसरे से बस फ़ायदा उठाना चाहते हैं। तो ऐसे लोगों का ज्योतिष के द्वारा तो कभी भला होने वाला नहीं है। इस ऐसे ही लोगों को ना भक्ति फलती है, ना ईश्वर की कोई पूजा फलती है और किसी भी प्रकार का लाभ उनको नहीं होता है। तो यदि आप भी इस नकारात्मक चिंतन रखते हैं इस तरह का, तो प्लीज़ आप इसे दूर कीजिए और अपने जीवन को सही दिशा देने के लिए सही मार्ग पर चलिए। और अगर आप ऐसे नहीं हैं तो फिर आपको चिंता होने की आवश्यकता नहीं है। ये वीडियो आपके लिए है भी नहीं, ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है जो इस तरह की मानसिकता के हैं। आज का वीडियो समाप्त।